Good day to all of you. जैसे कि आप जानते हैं, आज आपका इम्प्रेस एडवांस भाग दो का प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। इस प्रैक्टिकल टेस्ट में आपसे बहुत से प्रश्न पूछे जाएँगे, जिन्हें आप प्रैक्टिकली अपने कंप्यूटर पर करके दिखाएँगे। आइए अब जानते हैं कि इस टेस्ट के नियम क्या हैं। ये क्लास आपकी प्रैक्टिकल टेस्ट है, जिसमें आपको एक एक करके दिए जा रहे ऑप्शंस का उपयोग करके दिखाना है। इस प्रैक्टिकल टेस्ट का समय 45 मिनट का है। ध्यान रहे, कोई भी छात्र एक दूसरे से वार्तालाप ना करें। अगर कोई ऐसा करते हुए पाया जाता है तो वह इस टेस्ट टेस्ट से बाहर कर दिया जाएगा। आप सभी को जो भी प्रश्न दिए जाएँगे, उसका आंसर आपको उस प्रश्न के बाद में वीडियो के द्वारा दिखाया जाएगा कि आपने उसे सही किया है अथवा नहीं, जिसे देखकर आप अपने आंसर को मिला सकते हैं। अगर आप में से किसी का भी आंसर गलत हो जाता है तो आप उस आंसर को देखकर उस ऑप्शंस के बारे में सीख सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और फिर किसी भी बताए गए तरीके से इम्प्रेस की फ़ाइल को ओपन करें। आइए अब टेस्ट शुरू करते हैं। सबसे पहले आप कुछ स्लाइड को इंसर्ट करें। अब पहले स्लाइड पर अपना नाम, क्लास और स्कूल के बारे में टाइप करें। ध्यान रहे कि आपका नाम टाइटल के अंदर टाइप होना चाहिए और उसके नीचे आप स्कूल का नाम और क्लास को लिख सकते हैं। अब टेक्स्ट के जगह में गैलरी विकल्प के द्वारा स्कूल के चित्र को किसी स्लाइड पर इंसर्ट इंसर्ट करें। क्या आप सभी ने बताए गए कार्यों को कर लिया है? अगर आपने बताए गए कार्यों को कर लिया है तो आप अपने टीचर को दिखाएँ। आइए अब आंसर को मिलाते हैं कि आपने वही किया है या नहीं, जैसा कि आपको बताया गया है। आइए वीडियो की मदद से स्कूल के बारे में कुछ टाइप करते हैं और गैलरी विकल्प की मदद से इमेज को इंसर्ट करना सीखते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे एक पहले से पहले से ही पैराग्राफ लिखा हुआ है। आप भी अपने बारे में कुछ टाइप कर सकते हैं या फिर आप अपने स्कूल के बारे में कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद अगर इसके अंदर आपको गैलरी की मदद से कोई भी पिक्चर को इंसर्ट करना है तो उसके लिए आपको टूल्स मेन्यू पे क्लिक करना है, गैलरी विकल्प को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी दिया हुआ है, आप इनमें से किसी भी एक कैटेगरी को सिलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे स्कूल एंड यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं इससे रिलेटेड अलग अलग प्रकार के क्लिप आर्ट्स दिए हुए हैं। जो भी आपको क्लिप आर्ट अच्छा लगता है उस क्लिप आर्ट को आप सिलेक्ट कर लें, जिसे आप अपने स्लाइड के ऊपर इंसर्ट करना चाहते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पीपल थीम में जाके जो कैटेगरी पीपल है उस पर सेलेक्ट किया। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के क्लिप आर्ट्स दिए हुए हैं। इसी प्रकार से हर एक कैटेगरीज में अलग अलग टाइप के क्लिप आर्ट्स दिए हैं। आप अपने इच्छा अनुसार किसी भी क्लिप आर्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं, उसको अपने स्लाइड पे लगा सकते हैं। हमने यहाँ बुक्स, जो बुक्स का क्लिप आर्ट है उसको सेलेक्ट किया, उस पर राइट क्लिक किया, फिर इंसर्ट पे क्लिक करके कॉपी पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं जो ये क्लिप आर्ट है वो स्लाइड पर इंसर्ट हो गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। अभी आप देख सकते हैं ये पूरे स्लाइड को कवर कर रहा है। अगर आपको इसके साइज को एडजस्ट करना है तो इस पर क्लिक करें, जो आपको ग्रीन कलर के डॉट्स दिखाई दे रहे हैं वहां पे आप अपने पॉइंटर को लेके जाएं, कर्सर को लेके जाएं, आप वहां से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। इसके साइज को आप जितने भी आप कम या ज़्यादा करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसको अपने अकॉर्डिंग साइज को सेट करके आप स्लाइड पे लगा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसके साइज को थोड़ा छोटा किया और इसको ड्रैग करके हमने जो स्लाइड है स्लाइड के टॉप पे यहाँ पे हमने इसको इंसर्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप गैलरी ऑप्शंस को हाइड करना चाहते हैं, आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे क्लिक किया तो ये हाइड हो गया। इसको हाइड करने के लिए आप गैलरी टूल्स विकल्प पे सेलेक्ट करके गैलरी ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो भी गैलरी का ऑप्शन हाइड हो जाएगा। अब इसको आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ले, जहाँ पे आप इसको इस जहाँ पे आप इस इमेज को रखना चाहते हैं वहाँ पे इसे रख दें। तो इस प्रकार से आप गैलरी विकल्प की मदद से किसी भी प्रकार के क्लिप आर्ट्स को अपने स्लाइड के ऊपर इंसर्ट कर सकते हैं, उसका उपयोग कर सकते हैं। अब आगे आप पांच और स्लाइड को लें और उसमें बताए जा रहे इमेज को इंसर्ट करें और उसके टाइटल में उसके नाम को टाइप करें और फिर उस चित्र के बारे में कुछ लाइन टाइप करें। आप अपने इम्प्रेस के ऑप्शन फ्रॉम फाइल से भी ले सकते हैं। क्या आप सभी ने दिए गए कार्यों को कर लिया है अथवा नहीं? अगर आपने दिए गए कार्यों को कर लिया है तो आप अपने टीचर को दिखाएं। सही आंसर के लिए आइए वीडियो को देखें। आइए यहाँ पे अलग अलग स्लाइड को ड्रॉ करते हैं, पांच अलग स्लाइड को ड्रॉ करते हैं और उसके अंदर अलग अलग कार्य को करना सीखते हैं। सबसे पहले आप सभी पांच स्लाइड को इंसर्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। आप सभी को स्लाइड इंसर्ट करना आ ही गया होगा कि स्लाइड को कैसे इंसर्ट करते हैं। आपको स्लाइड पेन पे जाना है, राइट क्लिक करना है, न्यू स्लाइड ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। इस प्रकार से आप स्लाइड को इंसर्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे पांच स्लाइड को इंसर्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है।
हमने सेकंड स्लाइड को सिलेक्ट किया है और उसके टाइटल में हमने कुछ टाइप किया। हमने यहाँ पे फ्लावर लिखा। आप भी टाइटल में कुछ भी टाइप कर सकते हैं। जो भी आप ड्राइंग को बनाएँगे उसके उसका आप टाइटल दे सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हम ड्राइंग टूल बार में, आप ड्राइंग टूल बार में से किसी भी एक शेप को आप ड्रॉ कर सकते हैं। हमने एक शेप को सेलेक्ट किया और उसको यहाँ पे ड्रैग कर लिया। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप भी इस तरीके से ड्रैग कर सकते हैं। अगर आपको कोई लाइन हटानी है, लाइन हटाने के लिए पहले लाइन पे सिलेक्ट करें और उसे डिलीट का बटन दबा दें। एक बार डिलीट का बटन दबाएँगे वो लाइन हट जाएगी। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कंटेंट्स हैं, तो आप इसको हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करें और डिलीट का बटन दबा दें। अब थर्ड स्लाइड के अंदर भी आप कोई भी एक ड्राइंग को ड्रॉ कर लें जो आपको पसंद है और उसके टाइटल में कुछ भी टाइप करें। जो भी ड्राइंग है उस ड्राइंग से रिलेटेड उसके बारे में उसको टाइटल दे दें। जैसे हमने यहाँ पे एक स्टार को ड्रॉ किया तो हम यहाँ पे टाइटल में स्टार लिख देंगे। इसी प्रकार से आप भी कर सकते हैं। कोई से भी आप ड्राइंग बना सकते हैं और उसके अंदर आप टाइटल में उसके इमेज के नाम दे सकते हैं। हमने फिर से सेकंड स्लाइड को सिलेक्ट किया क्योंकि हमें इसके बारे में कुछ लाइन टाइप करना है। तो आप लोगों को भी जहाँ पे भी आपने ड्राइंग बनाया है, जो भी आपने शेप को ड्रॉ किया है, उसके बारे में एक लाइन टाइप करें। इसके लिए आप सभी टेक्स्ट टूल का उपयोग करें। टेक्स्ट टूल का उपयोग करने के लिए आपको ड्राइंग टूल बार में टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट करना है, अपने सीट पे ड्रैग कर लेना है, फिर उसके बारे में आपको एक लाइन लिखना है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक लाइन को टाइप किया। तो आप भी तो आप भी जो भी आपको पसंद है वो लाइन आप लिख सकते हैं इस इमेज से रिलेटेड। जैसे कि आपको वीडियो में पे दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक लाइन को टाइप किया। फिर से अगले स्लाइड को हमने सेलेक्ट किया जहाँ पे हमने स्टार बनाया है। टेक्स्ट टूल की मदद से आप टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट करें, एक बॉक्स बनाए, उसके अंदर इसके बारे में कुछ भी टाइप कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप चाहें कुछ भी टाइप कर सकते हैं।
हमने उसी स्लाइड को सेलेक्ट किया, यहाँ पे हमने टाइटल में नहीं लिखा था, इसलिए हम इसके टाइटल में हमने स्टार को टाइप किया। फिर अगली स्लाइड को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने के बाद आप इसे भी जो इसका टाइटल है उसको सेलेक्ट करके डिलीट कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर यहाँ पे भी आपको इस शेप को ड्रॉ कर लें, किसी भी आप शेप को ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक शेप रेक्टेंगल को ड्रॉ किया। आप चाहें किसी भी शेप को ड्रॉ कर सकते हैं। ड्रॉ करने के बाद इसके टाइटल में जो भी आप टाइप करना चाहते हैं वो टाइप कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इसके टाइटल में रेक्टेंगल को टाइप किया। अगर इसके बारे में आप एक लाइन को टाइप करना चाहते हैं तो टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट करें, एक बॉक्स बनाएँ जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और इसके बारे में एक लाइन को टाइप कर लें। आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं या फिर आप वीडियो को देख के भी टाइप कर सकते हैं। हम यहाँ पे एक लाइन को टाइप कर रहे हैं।
फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट कर लें। यहाँ पे भी आप इसे, इसके टाइटल को डिलीट करें। टाइटल को डिलीट करने के बाद कोई भी शेप इसके अंदर ड्रॉ कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ड्रॉ करने के बाद इसके टाइटल में कुछ टाइप करें, जो भी आपको पसंद है उसके टाइटल में आप टाइप कर सकते हैं और उसके बारे में एक लाइन आपको लिखना है। तो हमने टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट किया और इसके बारे में एक लाइन को टाइप कर रहे हैं। आप भी देख के टाइप कर सकते हैं। अगली स्लाइड को सिलेक्ट करें, इसके भी टाइटल को डिलीट करें, कंटेंट्स को डिलीट करें, कोई भी ड्राइंग को सिलेक्ट करें, इसके अंदर कोई भी ड्राइंग को बना लें। हमने यहाँ पे एक क्यूब को सिलेक्ट किया और क्यूब को ड्रॉ किया। अब इसके बारे में एक लाइन को टाइप करेंगे और उसके टाइटल में भी हम कुछ टाइप करेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे लाइन टाइप हो रहा है, आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे कुछ ड्राइंग को बनाया और उसके अंदर हमने टाइटल में कुछ टाइप किया और उसके बारे में लाइन भी हमने टाइप किया। तो इस प्रकार से आप भी कुछ ड्राइंग बना सकते हैं, उसके बारे में एक लाइन लिख सकते हैं और उसके टाइटल में कुछ टाइप कर सकते हैं। अब अगली स्लाइड में आप पॉइंट ऑप्शन की मदद से एक रेक्टेंगल को बना के दिखाएँ। रेक्टेंगल बनाने के बाद अपने टीचर को दिखाएँ। आइए अब सही आंसर के लिए वीडियो को देखें और अपने आंसर को मिलाएँ। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं किसी एक लाइन के द्वारा रेक्टेंगल को कैसे ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले एक लाइन को ड्रॉ कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। हमने यहाँ पे एक लाइन को ड्रॉ किया।
लाइन को ड्रॉ करने के बाद हम एडिट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, उसके बाद पॉइंट विकल्प को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे फिर से एडिट मेन्यू पे क्लिक करें, पॉइंट विकल्प को सिलेक्ट कर लें। तो यहाँ पर आप देखेंगे एडिट पॉइंट का ऑप्शन आ गया है। जहाँ पे भी आपको पॉइंट को ऐड करना है, इंसर्ट पॉइंट पे क्लिक करें, अपने पॉइंटर को लेके जाएँ और क्लिक कर दें, वहाँ पे पॉइंट ऐड हो जाएगा। अगर इसे आप मूव करना चाहते हैं तो यहाँ पे कर्सर रखें, पहले मूव पॉइंट पे क्लिक करें, फिर अपने पॉइंटर की मदद से इसे ड्रैग कर लें। हमने इसको ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद एक सीधी लाइन यहाँ पे आ गई है। फिर से अगर पॉइंट ऐड करना है, इंसर्ट पॉइंट पे क्लिक किया, फिर मूव पॉइंट पे क्लिक करेंगे। जहाँ से भी आपको ड्रैग करना है वहाँ से आप कर्सर रखें, पॉइंटर को रखें और ड्रैग कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। फिर से इंसर्ट पॉइंट पे क्लिक करें, हमने इंसर्ट पॉइंट पे क्लिक किया, एक पॉइंट को ऐड किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। हमने यहाँ पे पॉइंट को ऐड किया। पॉइंट को ऐड करने के बाद अब लास्ट वाले पॉइंट को हम यहाँ से मूव करेंगे और सबसे पहले वाले पॉइंट से हम इसे मिला देंगे। तो आप देख सकते हैं सिर्फ आप देख सकते हैं हमने सिर्फ एक लाइन को ड्रॉ किया था, उस लाइन की मदद से हमने एक रेक्टेंगल को ड्रॉ कर दिया।
अब आप सभी अपने हर एक स्लाइड का कलर बदलकर दिखाएँ। याद रहे, इसके लिए आप स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग की मदद से करें, फिर अपने टीचर को दिखाएँ। आइए सही आंसर के लिए वीडियो को देखें और सीखें कि स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो की मदद से स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग विकल्प के माध्यम से स्लाइड का बैकग्राउंड का कलर चेंज करना सीखते हैं। सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे इस तरीके के आपके पास एक बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको बैकग्राउंड ऑप्शन को सेलेक्ट करें, उस पर राइट क्लिक करें, मॉडिफाई ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। जैसे आप मॉडिफाई ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे बैकग्राउंड में अलग-अलग प्रकार के आपके पास ऑप्शंस आ जाएंगे। अगर आपको कलर करना है तो यहाँ पे फिल के नीचे आप देख सकते हैं कलर का ऑप्शन है। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के कलर उपलब्ध हैं। जैसे भी आपको बैकग्राउंड कलर करना है उस कलर को आप सेलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे वह कलर आपके बैकग्राउंड पे अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप देख सकते हैं हर एक स्लाइड का कलर चेंज हो गया है। हर एक स्लाइड का बैकग्राउंड कलर जो हमने वहां पे कलर को सिलेक्ट किया था वही कलर बैकग्राउंड कलर में आ गया है। इस प्रकार से आप स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग की मदद से स्लाइड का बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं।
अब आप सभी चित्र जिसको आपने ड्रॉ किया है उसकी फॉर्मेटिंग को चेंज करके दिखाएं, जैसे कि उसकी लाइन के स्टाइल, उसके कलर को, उसके आउटलाइन के कलर को इत्यादि को बदल के दिखाएं।
सही आंसर के लिए वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से अब फॉर्मेटिंग करना सीखते हैं। जिस पे भी आप फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, जैसे कि हमें इस इमेज पे फॉर्मेटिंग करना है, सबसे पहले हम इस स्लाइड को सिलेक्ट करेंगे। इस स्लाइड को सिलेक्ट करने के बाद इस इमेज को हम सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने के बाद आप line and filling tool bar की मदद से इसके अंदर किसी भी प्रकार की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अगर आपको इसकी आउटलाइन का कलर चेंज करना है तो आप इसके आउटलाइन के कलर को चेंज कर सकते हैं। अगर इसकी थिकनेस को बढ़ाना है तो आप इसकी थिकनेस को बढ़ा सकते हैं। अगर इसके अंदर कलर फिल करना है तो आप इसके अंदर कलर भी फिल कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगले ऑप्शन, अगले स्लाइड को सेलेक्ट करें, उसके अंदर भी जो भी आपका ऑब्जेक्ट बना हुआ है उसके अंदर फॉर्मेटिंग कर लें। हमने इसको सेलेक्ट किया, हमने इसके लाइन के स्टाइल को बदला यहाँ से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर इसके लाइन के कलर को चेंज किया, आप भी इसके लाइन के कलर को चेंज कर सकते हैं। अगर इसके अंदर कलर करना है, इसके अंदर कलर फिल करना है या कोई अलग से डिजाइन देना है तो आप इसके अंदर डिजाइन भी दे सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें। स्लाइड को सेलेक्ट करने के बाद जो भी ऑब्जेक्ट उसके अंदर बना हुआ है उसको सेलेक्ट कर लें और जिस तरीके की भी आपको फॉर्मेटिंग करनी है आप line and filling tool bar की मदद से उसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। फिर इसके अंदर हमने ग्रेडियंट ऑप्शन को सेलेक्ट किया, यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के पैटर्न, अलग-अलग प्रकार के डिजाइन दिया हुआ है, उसको हमने सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हो वह डिजाइन इस ऑब्जेक्ट के अंदर आ गया। इसी प्रकार से अगले स्लाइड को सेलेक्ट करें, किसी भी प्रकार की स्टाइल देना चाहते हैं वो आप स्टाइल दे दें। लाइन का हमने यहाँ पे स्टाइल चेंज किया, फिर उसके विड्थ को बढ़ाया, लाइन का कलर भी चेंज किया, फिर इसके अंदर कलर को फिल कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप भी इस तरीके की फॉर्मेटिंग अपने ऑब्जेक्ट पर कर सकते हैं। फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करें, इसके अंदर किसी भी प्रकार की फॉर्मेटिंग कर लें, जैसे भी आपको पसंद है उस तरीके की आप फॉर्मेटिंग कर लें। हमने इसके अंदर इस डिजाइन को सेलेक्ट किया और इसके अंदर इस डिज़ाइन की फॉर्मेटिंग कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप line and filling tool bar की मदद से अपने ड्राइंग, जो भी अपने शेप्स ड्रॉ किए हैं, उसके अंदर अलग अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं।
अब आप सभी ड्राइंग के बारे में कुछ कमेंट दें, फिर इस पर कुछ फॉर्मेटिंग जैसे कि बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करके दिखाएं। आइए अब वीडियो की मदद से अपने आंसर को मिलाएं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कमेंट का उपयोग कैसे करते हैं। कमेंट का उपयोग करने के लिए आप जिस स्लाइड पे भी कमेंट लगाना चाहते हैं, सबसे पहले उस स्लाइड को सेलेक्ट कर लें जिस स्लाइड पे आपका पिक्चर या कोई भी इमेज है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे सेकंड स्लाइड को सेलेक्ट किया। स्लाइड को सेलेक्ट करने के बाद हमने इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया, एक बॉक्स आ जाएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर कमेंट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही कमेंट ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे, एक कमेंट बॉक्स आ जाएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप जो भी कमेंट लिखना चाहते हैं, जो भी आप नोट्स लिखना चाहते हैं, वो इसके अंदर आप टाइप कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप चाहें कुछ भी कमेंट दे सकते हैं, कुछ भी नोट्स लिख सकते हैं। हमने भी यहाँ पे एक लाइन को टाइप किया जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हमने अगली लाइन को टाइप किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पे लिखा this is a practical class. अगर आप इसके अंदर कोई फॉर्मेटिंग करना है जैसे कि बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, तो इसके लिए आपको इसको सबसे पहले सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद इस पर राइट क्लिक करें। अगर आप बोल्ड करना चाहते हैं, बी लिखे ऑप्शन पे क्लिक कर दें, फिर से राइट क्लिक करें। इटैलिक करना है तो इटैलिक कर दें, अंडरलाइन करना है तो अंडरलाइन कर दें। तो इस प्रकार से आप कमेंट बॉक्स के अंदर जो भी आपने टेक्स्ट लिखा है उसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हैं। इस प्रकार से आप कमेंट का उपयोग कर सकते हैं। किसी भी इमेज में आप कमेंट लिख सकते हैं।
अब आप सभी कस्टम एनिमेशन विकल्प की मदद से इन सभी स्लाइड के चित्र के इफेक्ट को बदल के दिखाएं, जैसे कि एंट्रेंस विकल्प, मोशन पाथ, मिस इफेक्ट को लगाकर दिखाएं। ध्यान रहे इसमें स्लाइड शो पर भी टाइम सेट हो और फिर अपने टीचर को स्लाइड शो के स्लाइड शो करके दिखाएं। आइए अब इन सभी कार्यों को वीडियो की मदद से सीखें और अपने आंसर को सही करें।
आइए वीडियो को देखकर कस्टम एनिमेशन को लगाना सीखते हैं। कस्टम एनिमेशन को कैसे स्लाइड पे या किसी इमेज पे या टेक्स्ट पे अप्लाई करते हैं। इसके लिए सबसे पहले स्लाइड को सिलेक्ट करें जहां पे भी आपका इमेज या टेक्स्ट या पैराग्राफ है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट जो बुक्स है उसको हमने सेलेक्ट किया।
अब हमें इसके ऊपर कस्टम एनिमेशन लगाना है। कस्टम एनिमेशन लगाने के लिए आप सभी को हमने यहाँ पे बुक को सिलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जो इमेज है, हमने इस इमेज को सिलेक्ट किया। उसके बाद अपने पॉइंटर को स्लाइड शो मेन्यू पे लेके जाना है, वहाँ पे क्लिक करना है, फिर कस्टम एनिमेशन को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो आप राइट साइड में देखेंगे, यहाँ पे कस्टम एनिमेशन का ऑप्शन है, यहाँ पे ऐड विकल्प को सेलेक्ट करें। जैसे आप ऐड विकल्प जैसे आप ऐड विकल्प को सिलेक्ट करेंगे, एनिमेशन के बहुत प्रकार आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, जैसे कि एंट्रेंस, एग्जिट, मोशन इफेक्ट, इन सबको आप इसके अंदर अलग अलग प्रकार के एनिमेशन है, आप इनको आप सेलेक्ट करके आप ऑब्जेक्ट या पैराग्राफ पे लगा सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, किसी भी एक इफेक्ट को सिलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। फिर से अगली स्लाइड को सिलेक्ट करें। जो भी आपने ड्राइंग बनाया है, जो भी आपने पिक्चर इंसर्ट किया है, उसको सेलेक्ट कर लें। फिर से ऐड पे क्लिक करें, किसी भी एक एनिमेशन को सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिखाया दिखाया गया है। आप उनमें से किसी भी एक एनिमेशन को सेलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। वह एनिमेशन आपके चित्र पे अप्लाई हो जाएगा। फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें, जो भी उसके अंदर चित्र या पैराग्राफ है उसको सेलेक्ट कर लें, ऐड पे क्लिक करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने एग्जिट विकल्प को सेलेक्ट किया। यहाँ पे भी अलग अलग प्रकार के एनिमेशन दिया हुआ है, इनमें से किसी भी एक एनिमेशन को आप सेलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें, किसी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करें, ऐड पे क्लिक करें, कोई भी एनिमेशन को आप सेलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। इसी प्रकार से फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से ऐड पे क्लिक करें, कोई भी एनिमेशन को सेलेक्ट कर लें और ओके पे क्लिक कर दें। फिर से अगली स्लाइड को सेलेक्ट करें, जो भी ऑब्जेक्ट, जो भी चित्र है उसको सेलेक्ट कर लें, ऐड पे क्लिक करें। ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अलग अलग प्रकार के जो भी एनिमेशन है उनमें से किसी भी एनिमेशन को आप सेलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें।
जैसे ओके पे क्लिक करेंगे, जो भी एनिमेशन आपने सेलेक्ट किया है वह एनिमेशन आपके स्लाइड पे अप्लाई हो जाएगा। अब इस एनिमेशन को देखने के लिए आप सभी को स्लाइड शो करना होगा। इसके लिए आप F5 press कर सकते हैं या फिर स्लाइड शो में जाके स्लाइड शो को क्लिक कर लें। फिर डाउन एरो की की मदद से आप इन सभी एनिमेशन को देख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब ये बड़े स्क्रीन में आ गया है। जैसे हम डाउन एरो की कर रहे हैं, जो भी आपने एनिमेशन लगाया था वो एनिमेशन आपके ऑब्जेक्ट पे या पैराग्राफ पे वो शो हो रहा होगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, अलग-अलग प्रकार के एनिमेशन आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी एनिमेशन हैं, ऑब्जेक्ट मूव हो रहा है अपने आप, ये आपका कस्टम एनिमेशन होता है। तो इस प्रकार से आप कस्टम एनिमेशन का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप सभी एक नए स्लाइड को लें और उस पर किसी दूसरे फाइल का लिंक दें जो कि स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से होना चाहिए, और फिर अपने टीचर को दिखाएं। आइए अब वीडियो की मदद से अपने आंसर को मिलाएं अथवा सही करें।
आइए वीडियो को देखकर हाइपरलिंक लगाना सीखते हैं। अपने स्लाइड पे हाइपरलिंक को कैसे इंसर्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको जिस स्लाइड के ऊपर भी हाइपरलिंक लगाना है, जिस स्लाइड पे भी आप लिंक को अटैच करना चाहते हैं, उस स्लाइड को सिलेक्ट कर लें। फिर स्टैंडर्ड टूल बार के हाइपरलिंक ऑप्शन पे अपने पॉइंटर को लेके जाएं, वहाँ पे क्लिक कर दें। तो इस तरीके के एक बॉक्स आ जाएगा जहाँ पे पाथ लिखा है, इसके साथ में आपको ओपन फाइल का ऑप्शन दिखाई देगा, वहाँ पे क्लिक कर दें। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके के एक बॉक्स आ जाएगा। आपको जिस लोकेशन से भी फाइल को अटैच, फाइल को ओपन करना है, उस लोकेशन को पहले सेलेक्ट कर लें। जैसे हमने यहाँ पे लाइब्रेरी एंड पिक्चर ऑप्शन को सेलेक्ट किया क्योंकि हमें इससे एक पिक्चर को सेलेक्ट करना है। आप भी अलग-अलग प्रकार के फाइल, जिस फाइल को भी आप ऐड करना चाहते हो उस फाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस लोकेशन पे भी वो सेव है। हमने पिक्चर ऑप्शन को सेलेक्ट किया, यहाँ से हम किसी भी एक पिक्चर को सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। पिक्चर को सेलेक्ट करने के बाद अगर आप चाहते हैं कि उस लिंक की जगह किसी नाम के साथ वो शो हो, तो आप टेक्स्ट में जाके अपना नाम टाइप कर सकते हैं या कोई भी नाम टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे Computer Shiksha को टाइप किया, फिर अप्लाई पे क्लिक किया, फिर क्लोज पे क्लिक कर दिया। जैसे हमने क्लोज पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं Computer Shiksha लिखे टेक्स्ट आ गया। यह एक लिंक है जो उस पिक्चर को हमने ऐड किया है। जब आप इस पे पॉइंटर को लेके जाएंगे, कंट्रोल का बटन दबा के लेफ्ट बटन प्रेस करेंगे तो जो भी पिक्चर आपने ऐड किया था वो पिक्चर यहाँ से ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पिक्चर ओपन हो गया। इस प्रकार से आप हाइपरलिंक की मदद से किसी भी फाइल को आप अपने स्लाइड पे या अपने डॉक्यूमेंट में ऐड कर सकते हैं।
अब आप सभी एक अपने नाम से एक मेन्यू बार बनाकर दिखाएँ और फिर उसमें copy, paste, save, slide show के ऑप्शन को इंसर्ट करके दिखाएँ, फिर अपने टीचर को दिखाएँ। अब वीडियो की मदद से आप अपने आंसर को सही करें।
आइए वीडियो को देखकर कस्टमाइज विकल्प के बारे में सीखते हैं। कस्टमाइज विकल्प का उपयोग करने के लिए आप सभी को सबसे पहले टूल्स मेन्यू पे क्लिक करना है, फिर कस्टमाइज ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप मेन्यूज को कस्टमाइज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से मेन्यूज को भी कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप किसी टूल बार को कस्टमाइज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से टूल बार को भी, जैसे कि standard tool bar, formatting tool bar को अगर कस्टमाइज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। हमें यहाँ पे एक नया मेन्यू क्रिएट करना है, उसके लिए हमने पहले मेन्यूज को सेलेक्ट किया, फिर न्यू पे क्लिक किया। जिस नाम से भी मेन्यू बनाना है वह नाम आप यहाँ पे टाइप कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद मेन्यू कंटेंट में आप अभी देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भी नहीं है। जो भी आप ऑप्शंस को इसमें रखना चाहते हैं वो आप ऑप्शन यहाँ पे रख सकते हैं। आपको ऐड पे क्लिक करना है, इस प्रकार से एक बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे बहुत प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं। जिस ऑप्शंस को भी आप अपने मेन्यू के अंदर रखना चाहते हैं उन ऑप्शंस को यहाँ से सेलेक्ट करना है। जैसे हमने यहाँ पे कॉपी को सिलेक्ट किया, फिर ऐड पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के आप ऑप्शंस देख सकते हैं। आप अपने अनुसार कोई से भी ऑप्शंस को अपने मेन्यू के अंदर रख सकते हैं। हमने यहाँ पे पेस्ट को सेलेक्ट किया, फिर ऐड पे क्लिक कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। बाकी के ऑप्शंस ढूंढने के लिए आप यहाँ पे कैटेगरी पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हमने कट ऑप्शन को सेलेक्ट किया, फिर ऐड पे क्लिक किया, फिर हम कैटेगरी ऑप्शंस पे गए। आप यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके या स्क्रॉल अप करके जो भी मेन्यूज हैं, जो भी ऑप्शंस हैं, उनको सर्च कर सकते हैं। हमने डॉक्यूमेंट ऑप्शन को सेलेक्ट किया, यहाँ से सेव विकल्प को सेलेक्ट किया, ऐड पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं सेव विकल्प भी इस कंटेंट में आ गया है, ऐड हो गया है। हमने ड्राइंग पे क्लिक किया। अगर ड्राइंग मेन्यू में से आपको कोई ऑप्शंस रखना है तो आप रख सकते हैं। इसी प्रकार से टेबल, अलग-अलग प्रकार के यहाँ पे कैटेगरीज दिए हुए हैं, अलग-अलग प्रकार के यहाँ पे कैटेगरीज दिए हुए हैं। आप इनमें से कोई से भी ऑप्शंस रख सकते हैं।
हमने व्यू पे क्लिक किया। यहाँ पे भी अलग अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं। जिस ऑप्शंस को भी आप रखना चाहते हैं, उस ऑप्शंस को सेलेक्ट कर लें। जैसे हमें स्लाइड शो को रखना है तो हमने यहाँ पे स्लाइड शो पे क्लिक किया, फिर ऐड पे क्लिक किया। अब यहाँ से क्लोज कर दें तो आप देख सकते हैं जो जो ऑप्शन हमें चाहिए थे, copy, paste, cut, save, slide show, वे सारे ऑप्शंस इस मेन्यू के अंदर आ गए हैं। इनको ऐड करने के लिए मेन्यू के अंदर ओके पे क्लिक करें। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो भी आपका मेन्यू है वो मेन्यू बन जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं मेन्यू बार के हेल्प के हेल्प के बाद एक सीएस का फोल्डर, एक आइकन बना हुआ है, एक मेन्यू बना हुआ है। जब आप इस मेन्यू पे क्लिक करेंगे, जिस जिस ऑप्शन को आपने सेलेक्ट किया था वो ऑप्शन आपको इस मेन्यू के अंदर दिखाई देगा।
अब फाइल को अपने नाम और साथ में इम्प्रेस टेस्ट के नाम से डेस्कटॉप पर सेव करके दिखाएं और अपने टीचर को दिखाएं। अब आप सभी टीचर, ट्रेनर चेक करें कि सभी ने टेस्ट को कंप्लीट किया है या नहीं। अब आप सभी का इम्प्रेस के एडवांस भाग का रिटन टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें आपको कुछ प्रश्न दिए जाएंगे। यह प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे। आप सभी रिटन टेस्ट के लिए उपस्थित रहें।